नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में। दिल्ली सरकार के खिलाफ बोलने वाले छात्रों पर एक्शन नाले यूनिवर्सिटी मनीष सिसोदिया। दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने उस छात्रा के खिलाफ एक्शन नहीं लेने को कहा है जिसने दिल्ली सरकार के खिलाफ बयानबाजी की थी। दरअसल ये बयानबाजी मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल और उप मुख्यमंत्री मनोज सिसोदिया के खिलाफ थी, जिसके बाद आम्बेडकर यूनिवर्सिटी दिल्ली प्रशासन ने छात्रा पर अनुशासनात्मक कार्रवाई करते हुए जुर्माना लगाया था। मनीष सिसोदिया ने इसी मामले में कॉलेज प्रशासन से कार्रवाई नहीं करने को कहा है। उन्होंने कहा कि विश्वविद्यालय छात्रों के लिए सुरक्षित जगह होनी चाहिए जहां पर छात्र मुखरता के साथ अपनी आवाज़ उठा सकें, भले ही उनके विचार सरकार के खिलाफ हों, आवाज़ को दबाना ठीक नहीं है। छात्र हमारे देश का भविष्य हैं, अगर हम उन्हें विश्वविद्यालय के अंदर अपनी बात रखने का मौका नहीं देंगे तो फिर कहाँ देंगे। उन्होंने कहा कि सरकार से अलग विचार रखने पर स्टूडेंट के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं होनी चाहिए। यूनिवर्सिटी में स्टूडेंट को अपनी राय बयां करने की आज़ादी मिलनी चाहिए। किसी भी स्टूडेंट को बोलने की आज़ादी के अधिकार के लिए सज़ा नहीं देनी चाहिए। स्टूडेंट को अगर हम आवाज़ उठाने का मौका नहीं देंगे तो हम देश के लिए अंधकारमय भविष्य स्थापित करेंगे, जिसमें लोगों को अन्याय के खिलाफ बोलने में हिम्मत नहीं होगी। सिसोदिया ने कहा कि अगर देश के राजनीतिक नेताओं के खिलाफ आलोचना नहीं होगी तो देश में लोकतंत्र नहीं बल्कि तानाशाही खड़ी होगी। उन्होंने प्रिंसिपल सेक्रेटरी से यह सुनिश्चित करने को कहा कि दिल्ली सरकार की किसी भी यूनिवर्सिटी में अपने विचार रखने पर छात्रों के खिलाफ कार्रवाई नहीं होनी चाहिए। तो साफ है दोस्तों कि मनीष सिसोदिया ने बड़ा दिल तो दिखाया है, लेकिन देखना है कि क्या ये बड़ा दिल रियल में है, क्योंकि हमने देखा है कई बार नेताएं बोलते कुछ और हैं और करवाते कुछ और हैं। उम्मीद करते हैं कि इस छात्र के साथ ऐसा कुछ नहीं होगा। तो यही था वीडियो में। वीडियो को लाइक करना, इसे शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।